Hello BSc first year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम स्टार्ट कर रहे हैं BSc first year botany के सेकेंड सेमेस्टर में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है आर्चिगोनिएट्स एंड प्लांट आर्किटेक्चर। दोस्तों इस सेमेस्टर के अंदर आज हम स्टार्ट कर रहे हैं unit first archegoniates and bryophyte. Unit first की ये पहली वीडियो है जिसके अंदर आज हम डिस्कस करेंगे unique features of archegoniate. Archegoniate के यूनिक फीचर्स क्या होते हैं या फिर आर्चिगोनिएट्स क्या होते हैं, आज की इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीटली डिस्कस करने वाले हैं। हेडिंग डाल लीजिए student, unique features of archegoniate. सबसे पहले आपको समझना होगा कि आर्चिगोनिएट्स क्या होते हैं, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इनके यूनिक फीचर्स के बारे में। तो आर्चिगोनिएट्स एक हायर टेक्सोनॉमिक टर्म होता है जो कि इंडिकेट करता है ऐसे प्लांट के बारे में, ऐसे प्लांट के ग्रुप के बारे में जिनमें फीमेल सेक्स ऑर्गन जो होता है वो आर्चिगोनियम के फॉर्म में होता है, राइट। जिनमें फीमेल सेक्स ऑर्गन जो होता है वो आर्चिगोनियम के फॉर्म में होता है, जैसे कि ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट एंड Gymnosperm. ये 2021 में लॉन्च किया गया सिलेबस के अकॉर्डिंग एक नया पैटर्न, एक नई टेक्सोनॉमिक टर्म दी गई है आर्चिगोनिएट्स। अगर आप इससे पहले जो सिलेबस था उसके अकॉर्डिंग डायरेक्टली आपको ब्रायोफाइटा पढ़ाया जाता था, Pteridophyta पढ़ाया जाता था, Gymnosperm पढ़ाया जाता था। अब स्पेशली आपको सबसे पहले बताया गया है कि ब्रायोफाइटा, Pteridophyta, Gymnosperm को कलेक्टिवली आप आर्चिगोनिएट्स प्लांट कह सकते हैं, क्योंकि इन सभी में जो फीमेल सेक्स ऑर्गन्स होता है वो आर्चिगोनियम के फॉर्म में पाया जाता है। ब्रायोफाइटा के अंदर जो आर्चिगोनियम है वो ज़्यादा विकसित, ज़्यादा डेवलप होता है, राइट। सो आर्चिगोनियम क्या है? आर्चिगोनियम एक फ्लास्क के समान एक फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है जो कि ब्रायोफाइटा में सामान्य रूप से तथा Pteridophyta व Gymnosperm में भी पाया जाता है। आर्चिगोनियम में आधार पर यानी बेस पर एक स्वेलिंग स्ट्रक्चर वेंटर मिलती है तथा एक लंबी नेक होती है जिसमें नेक कैनाल सेल्स मिलते हैं। वेंटर में एक एग सेल व छोटी वेंटर कैनाल सेल्स मिलती हैं। हेडिंग डाल लीजिए student, general characters of archegoniates. अब हम डिस्कस करेंगे आर्चिगोनिएट्स के मेन फीचर्स के बारे में। नंबर फर्स्ट पॉइंट, ये प्रथम स्थलीय पादपों का एक पराग समूह है। ये फर्स्ट टेरेस्ट्रियल प्लांट का एक पराग समूह है। प्लांट का जो थैलस होता है वो फोलियोज टाइप होता है और जीवन की सभी अवस्थाएं स्थलीय होती हैं। इन प्लांट्स के लाइफ की लगभग सभी स्टेजेस जो है वो स्थलीय होती है, परंतु फर्टिलाइजेशन के लिए इन्हें वाटर की नीड होती है, निषेचन के लिए पानी की आवश्यकता होती है। नंबर 4 पॉइंट, कुछ प्लांट एक्वेटिक भी होते हैं, जलीय भी होते हैं। नंबर 5 पॉइंट, गैमेटोफाइट में ट्रू रूट, स्टेम तथा लीफ का अभाव होता है। नंबर 6 पॉइंट, पराग ब्रायोफाइटा थैलोइड होते हैं तथा ये विपर्सी पृष्ठाधारी चपटे होते हैं। उन्नत पादप ऊर्ध्व यानी इरेक्ट तथा पत्ती युक्त होते हैं। ये रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं, यानी कि आप किसी भी जगह से इसे कट करने की कोशिश करें, सब में इनकी जो बॉडी है वो समान भागों में विभाजित हो जाती है, यानी कि ये रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं।
सुकाई जातियों में यानी थैलोइड स्पीसीज में एक कोशिकीय राइजोइड्स तथा पत्ती युक्त जातियों में राइजोइड्स जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। राइजोइड्स क्या होते हैं? राइजोइड्स वह ऑर्गन है जो कि वाटर को एब्जॉर्ब करता है, मिनरल सोर्स को एब्जॉर्ब करता है और आधार से जोड़े रखने का काम करता है, राइट। तो ऐसी जातियां थैलोइड जो स्पीसीज होती हैं उसमें यूनिसेल्यूलर राइजोइड्स पाया जाता है और ऐसी स्पीसीज जिसमें लीफ युक्त यानी पत्ती युक्त जातियों में राइजोइड्स जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। गैमेटोफाइट बड़ा स्पष्ट व स्वतंत्र होता है। लीवरवोर्ट में बैंगनी कलर के स्केल्स भी मिलते हैं और किसी प्रकार का इसमें संवहन तंत्र यानी कंडक्शन के लिए जो वेस्कुलर सिस्टम होता है इन पादपों में नहीं मिलता है। बट इरेक्ट प्लांट में सेंट्रल मेडुला मिलती है जिसमें वाटर तथा फूड मटेरियल का स्थानांतरण होता है। पॉइंट नंबर 12, प्लांट जो होते हैं वो वेजिटेटिव व सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, यानी इसमें कायिक जनन होता है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। पॉइंट नंबर 13, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इसमें gemmae, bulbil, tuber, adventitious branches, मृत व सड़न, प्राइमरी व सेकेंडरी प्रोटोनिमा आदि से होता है। इनमें जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो ओगेमस टाइप का होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो ऑर्गन्स होते हैं वो जैकेट युक्त होते हैं, राइट। लैंगिक जनन अंग जो होते हैं जैसे कि एंथ्रीडिया, ओगोनिया, उनमें जैकेट पाया जाता है यानी कि जैकेट युक्त होते हैं। और सेक्सुअली रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। Point number 17, female reproductive organs को हम आर्किगोनियम कहते हैं और मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को हम एंथ्रीडियम कहते हैं। पॉइंट नंबर 18 के अकॉर्डिंग एंथ्रोजोइड्स जो होते हैं वो द्विकशाभिक होते हैं। जो पुमनु होते हैं वो द्विकशाभिक यानी बाइफ्लैजिलेट होते हैं जिसमें दो फ्लैजिला पाया जाता हो। पॉइंट नंबर 19, निषेचन के लिए जल की आवश्यकता होती है, फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर की नीड होती है। पॉइंट नंबर 20, निषेचन के पश्चात यानी आफ्टर फर्टिलाइजेशन एग से ओस्पोर बनता है अथवा जाइगोट, जिसे हम जाइगोट बोलते हैं, यानी ये डिप्लॉइड होता है, 2X बनता है, राइट। पॉइंट नंबर 21, जो जाइगोट होता है वो फीमेल गैमेटोफाइट के वेंटर से जर्मिनेट होकर के एम्ब्रियो बनाता है। पॉइंट नंबर 22, एम्ब्रियो का जो विकास है, जो एम्ब्रियोजेनी है, वो एक्सोस्कोपिक होता है, एक्सोस्कोपिक टाइप का होता है। जाइगोट में फर्स्ट डिवीजन ट्रांसफर्स होता है और ऊपरी कोशिका से एम्ब्रियो का भाग बनता है। पॉइंट नंबर 23, वेंटर के विकास से कैलिप्ट्रा बनती है जो कि स्पोरोफाइटा का एक रक्षा कवक, एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है। Point number 24, alternation of generation जो होता है वो हेट्रोलोगस होता है और दोनों स्टेजेस गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट असमान होती हैं। हेडिंग डाल लीजिए स्टूडेंट, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। इनकी लाइफ साइकिल में दो निश्चित एक डेफिनेट स्टेजेस गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट होती हैं। गैमेटोफाइट जो होती है वो हैप्लोइड फेज होता है, एक्स इसलिए इसे डिनोट किया गया है, और स्पोरोफाइट जो होता है वो 2X होता है यानी डिप्लोइड फेज होता है। ये एक दूसरे से एकांतरित होती रहती है, इनके बीच अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है। गैमेटोफाइट एक्स मुख्य पादप यानी मेन प्लांट होता है तथा सर्वथा स्वतंत्र होता है, पूरी तरह से फ्रीडम होता है और यह थैलोइड व फोलियोज होता है। जबकि स्पोरोफाइट जो होता है वो फीमेल गैमेटोफाइट पर एक निर्भर, एक डिपेंडेंट स्टेज है। यह मूल रहित होता है यानी कि इसमें जड़ नहीं पाई जाती, लीफ नहीं पाई जाती है, राइट।
जड़ रहित और पत्ती रहित एक पादप, एक प्लांट है। इसमें फुट, सीटा और कैप्सूल, इसके तीन पार्ट होते हैं। हम यहाँ पर स्पोरोफाइट की बात कर रहे थे। गैमेटोफाइट पर लैंगिक जनन अंक एंथ्रीडियम व आर्किगोनियम के रूप में मिलते हैं। ये हैप्लोइड गैमेट्स बनाते हैं। इस प्रकार गैमेटोफाइट पीढ़ी X यानी कि हैप्लोइड के अंकुरन से प्रारंभ होती है तथा युग्मक निर्माण यानी गैमेट फॉर्मेशन पर समाप्त होती है। दो गैमेट्स X के फ्यूजन से पुमनु और अंड, एंथ्रोजोइड्स और एग सेल आपस में जब फ्यूज करते हैं तो जाइगोट बनता है यानी 2X बनता है और इसके अंकुरन से एम्ब्रियो बनता है। और जब ये जाइगोट जर्मिनेट करेगा, अंकुरन जब उसका होगा तो एम्ब्रियो बनता है। एम्ब्रियो के विकास से स्पोरोफाइट बनता है यानी बीजाणुद्भिद। इसे स्पोरोगोनियम भी कहते हैं। इस स्पोरोगोनियम के कैप्सूल वाले भाग में द्विगुणित बीजाणु मातृ कोशिका यानी मदर सेल 2X बनती है और इस कोशिका में मियोसिस विभाजन के फलस्वरूप अर्धसूत्री विभाजन यानी कि मियोस्पोर बनते हैं। ये अगुणित होते हैं यानी कि हैप्लोइड होते हैं। और इस प्रकार से स्पोरोफाइट पीढ़ी का यानी स्पोरोफाइट जनरेशन का प्रारंभ द्विगुणित स्पोर यानी कि डिप्लोइड ओस्पोर के अंकुरन से होता है और समाप्ति जो है वो मियोस्पोर के बनने से होती है। स्टूडेंट, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन के लिए जरूरी नहीं है कि हर बार x 2x x 2x x 2x इस तरह का ही सीक्वेंस आए। अगर उसमें कुछ इस तरह का भी सीक्वेंस आ रहा है x x 2x फिर उसके बाद x x फिर 2x, अगर इस तरह का भी सीक्वेंस आ रहा है तो उसे भी हम अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहेंगे। एक सीक्वेंस मिलना चाहिए, राइट। तो ये हमने फाइनली कवर किया alternation of generation. So student, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे General Characters of bryophyte.